फाइनली हमारी magical family 15 के cross कर चुकी है जिसके लिए मैं आप सबको दिल से thank you बोलती हूँ thank you so much आप सबके प्यार के लिए, support के लिए और आप सबकी धेर सारी blessings के लिए और आज इस gratitude के साथ मैं आप सबको एक बहुत powerful concept क्लियर करूँगी वो भी proof के साथ कि जब आप magic में believe करते हो तो चीज़ें आपके साथ magically हो जाती है और जब आप logic लगाना start करते हो क्यों, कब और कैसे तो तब आपके साथ चीज़ें logically हो जाती है उससे पहले जितने भी new members जुड़े हैं उनके बहुत सारे questions हैं वेबिनार को लेके, batch को लेके, workshop को लेकर, बहुत सारे उनके queries हैं मुझे team ने बताया कि अभी right now वो क्या join कर सकते हैं तो मैं आपको बताना चाहूंगी कि हमने Sunday को self healing webinar organize किया है शाम को साड़े चार बजे से होगा और उसकी जो complete details हैं आपको team से मिल जाएंगे community पर मैंने कल शाम को ही post कर दिया था, आप चेक कर सकते हैं तो अभी हम बात करते हैं logic और magic अभी इसी जो मेरी growth है इसी से समझाऊंगे आपको ठीक है देखो, logic ये कहता है कि अगर आपको social media पर बहुत जादा growth मिल सकती है तो आपको regular जो है अपडेट देनी होती है, active रहना होता है बहुत सारी मेहनत करनी होती है, बहुत सारी efforts डालने होते है और इस बात को मैं बिल्कुल deny नहीं कर रही हूँ, ये चीज़ें काम करती है बहुत जादा काम करती है, क्योंकि मेहनत किसी की खाली नहीं जाती है जो जितनी मेहनत करता है, उसे उतनी ही काम्याबी मिलती है और अब हम थोड़ा सा magic की तरफ आते है पिछले 10 से 11 दिनों से मैंने कोई एक single video create नहीं किया है और ना ही मैं सोशल मीडिया पर active हूँ और ना ही मैंने मतलब खुद को कहते हैं एक कोट है जो जितना दिखता है उतना बिखता है, ऐसा सोशल मीडिया के लिए लोग बोलते है मैंने क्या किया? इस दौरान vibrations बहुत हाई थी कैसे थी? पहले एद celebration, उसके बाद family trip प्लान हो गया हर एक moment को enjoy करना अब इस बीच में सारा routine छूट गया मतलब जो हम normally करते हैं, gratitude ये वो सारी चीज़ है और हम ये इसलिए करते हैं ताकि हमारी vibrations बहुत हाई रहे अब यहां पर मैं ये नहीं कहती कि rituals को छोड़ दो ऐसा मैंने नहीं कहा, मैं आपको एक चीज़ समझाना चाहती हूँ कि जो vibrations का खेल है वो किस level तक हमें like success दिलाता है अब क्या हुआ? वो जो वीडियो बाद में viral होना start हुआ ना वो मैंने काफी दिन पहले बनाया था ग्यारा या दस दिन पहले तब उस पर नॉर्मल रिस्पॉंस था जैसे हर वीडियो पे आता है मैंने जैसे ही पहले eat celebrate हुई vibrations बहुत है और फिर जो है हम लोग trip पर निकल गए फिर वो वीडियो वाइरल होना start हुई है और उसकी वज़ा से जो है ना बहुत fast growth हुई है magical family fast grow कर रही है अभी भी कर रही है अब यहाँ पर थोड़ा सा difference है logic और magic में logic में हम यह सोचते हैं कि बस यह कैसे होगा कब होगा ऐसे कैसे हो सकता है ऐसा थोड़ी होता है example देते हो अब यहाँ पर बैठा हुआ कोई इनसान यह सोच रहा होगा कि यार webinar तो join करने का मन है बट करूं कैसे timing का issue हो सकता है या फिर उनके पास ऐसा source ही ना हो जिससे वो join करें अब यहाँ पर logic यह हो गया magic यह होता है कि webinar join करना है कैसे होगा वो मुझे नहीं पता surrender अब कुछ भी करके ना वो चीज आपको मिल जाएगी अगर आप बीच में doubt नहीं लाते हो यह doubt जो है ना वो सारे खेल को खतम कर देता है मुझे आपको समझाना यह है इन दस दिनों में मैंने जो experience किया ना तो future पास्ट तो वैसे भी मुझे याद नहीं आता बागी आप सबको भी नहीं आता हो गाई हो जैसे हम बहुत सारी चीज़े सोचते रहते हैं यह वो वो मैंने एक चीज जरूर सिखी है कि जब आप present moment को जीना शुरू करते हो उसको enjoy करना स्टार्ट करते हो तो चीज़े ना ब उसके बारे में जादा से जादा सीखने में excited होते हैं अभी तो मैंने बहुत सारी वीडियो पोस्ट नहीं की हैं व्लॉग भी सूट करने की कोशिश की थी आप ही हद तक मैंने किया भी बाट मैं आराम से उसको शेयर करूँगे अभी कोई जल्दी नहीं है मुझे एक दो श पास्ट से जुड़े हुए उनको बाहर निकाल देती है डर है जो फ्यूचर को लेकर वो स्टेवल हो जाता है तो इसलिए बिल्कुल सोचने की जरूरत नहीं होती है सेल्फ हीलिंग आपके लिए जादू करती है जितने भी नियू मेंबर्स हैं और जो भी हैं मतलब जिनको हीलिंग की बहुत ज़्यादा जरूरत है सिर्फ वो आएं और जो अलेड़ी हील हो चुके हैं वह अपने उपर काम करें क्योंकि यह जो मेरा टॉपिक है ना चाहे वह वर्क्शॉप में लेकर आऊं चाहे वेबिनार में लेकर आऊं इसका इतना ज्यादा क्रेश होता है कि इस पे अपने अपने लिए शीट रिजर्व करना ही नो थोड़ा डिले करने भी लोग बिलीव नहीं करते तो इसलिए जब आप सारे लोग न्यू आये हो ना तो मुझे यही टॉपिक समझ में आया कि मैं इसको आपके साथ डीपली डिसकस करूं और जो है आपको हर वो कॉ कि आपको अगले 30 डेज के लिए क्या करना है कैसे करना है हर चीज क्लियर करने है ठीक है सो वेबिनार में मिलते हैं और मैं आप सबको अगेन बहुत साथ थैंक्य बोलते हूं और जो हीलिंग है ना आप इसको इतना समझ लो एक्जांपल के तौर पर आपको फिर से एक एक कोई अंदरूनी चोट है इनसान को ठीक है मेरी मम्मी को हुआ था एक बार अंदर से मास फट गया था उपर से स्किन बहुत अच्छे दिखती थी अंदर यंदर पेन अंदर यंदर पेन देखने वाला क्या बोलता था अब देखने वाला यह समझेगा कि ठीक तो है कहीं वह किसी को दिखाई नहीं दे रहें वो सिर्फ हमने एक्सपीरियंस किया है और हो सकता है बहुत सारे लोग आज भी एक्सपीरियंस कर रहे हैं देखने वाला देखेगा क्या कमी है जिन्दगी में सब तो अच्छा है तुम्हारी लाइफ में पर तुम क्यों दुखी रहते हैं वो अनजाने में जान बूच के वो हो गए हैं लेकिन उनको हील करना हमारी responsibility है उसके लिए हम किसी को responsible नहीं ठहरा सकते जब हमें पता है कि actual में यह problem है और उसका solution यह है तो उसमें हम खुद ही उसकी जिम्हादारी लेंगे उसके लिए को responsible नहीं है ठीक है सो मिलती हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में तब तक अपनो बहुत सारा धिहान रखें अपना ख्याल रखें टेक केर अवरीवन एंड बाबाई